स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो science Thursday में। आज हम लोग बात करेंगे एक पुराना टॉपिक को, उसको रिविजिट करते हैं, Tragedy of the Trolley BUS। तो आइए इसे समझते हैं। तो सबसे पहले ये समझना बहुत ज़रूरी है, चाहे कोई भी technology आ जाए, अगर हमें अपनी दुनिया को ग्रो कराना है, थ्राइव कराना है, ऐसा नहीं कि बस बड़ा हो गया, थ्राइव कर सके यानी कि क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव हो सके, तो हम लोगों को पर्सनल ट्रांसपोर्ट को कम करना ही पड़ेगा, इसके सिवा कोई ऑप्शन नहीं है। पर्सनल ऑप्शन यानी कि सबके सब अगर गा, गाड़ी लेके चलने लगे, सबके सब फंस जाएंगे। ये समझना बेहद ज़रूरी है। और ये मैजिकली सॉल्व नहीं हो सकता क्योंकि पैसा देके आप जगह नहीं खरीद सकते। जैसे अगर आप सोच लीजिए, कैलकाटा का सबसे ख़राब रेटिंग कहा जाता है क्योंकि उसमें रोड जो है बहुत ज़्यादा पतले हैं कंपेयर टू कितनी डेंसिटी आबादी के। अब आप सबका घर एक काम करते हो, खरीद खरीद के हटाने लगते हो, अब रहा बात कि आदमी भी कम हो जाएंगे ना अगर आप ऐसा करते हो तो। तो वही समझिए, पैसा से आप जगह नहीं खरीद सकते। और दूसरी बात, फिर एक कॉमन लोगों का आता है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल से कुछ हो जाए, कुछ नहीं होगा। ये इलेक्ट्रिक व्हीकल हो या पेट्रोल व्हीकल हो या डीजल हो, कोई फर्क नहीं पड़ता सर, घूम फिर के आप अभी भी वही हो, ये अभी भी वही रहेगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि इलेक्ट्रिक व्हीकल ये सबको सॉल्व नहीं करेगा। फिर आपका हो गया, कहो सेल्फ ड्राइविंग हो जाए, वो भी नहीं सॉल्व करेगा। क्यों नहीं सॉल्व करेगा? तो मैंने बताया सबसे बड़ा लिमिट क्या है, स्पेस, जगह है ही नहीं। तो अगर आप लोगों को लेते हैं और एक बस में डालते हैं तो आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा लोग एक छोटे से जगह में आ जाते हैं। साइकिल लेते हैं तो बहुत ज़्यादा जगह नहीं खाता और बहुत लोग का हेल्थ उतना अच्छा नहीं है, लेकिन फिर भी आप देख सकते हैं काफ़ी कम जगह। गाड़ी कर देते हैं तो आप देख रहे हैं कितना सरफेस एरिया खा रहा है। ये फिजिक्स है, इसका आप कुछ नहीं कर सकते। हर जगह पे बस सेंस नहीं बनता, ये बात एकदम सही है। लेकिन अगर जैसे मेट्रोपॉलिटन एरियाज की बात करें, वहाँ पे तबाही मच जाती है। तो ये सीरियस बात है, यहाँ पे लोगों को समझना पड़ेगा कि मैजिक technology हुलुलुलु के पीछे भागना नहीं है कि वो इलेक्ट्रिक आएगा तो सॉल्व हो जाएगा, कुछ नहीं सॉल्व होगा। एट बेस्ट के सिनेरियो आपका ये हो कि यहाँ पे आवाज़ कम होगा क्योंकि ऑब्वियसली सबकी गाड़ी नहीं है, और प्रदूषण उस जगह पे नहीं होगा। दू-, दूर में तो होगा जहाँ पे आप ये कर रहे हैं, माइनिंग कर रहे हैं मटेरियल का, या उसके लिए एनर्जी जो बना रहे हैं वो सब में तो होगा ही, बट ऑन स्पॉट आपका आवाज़ जो है थोड़ा कम होगा। इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं। हाँ हाँ, एयर क्वालिटी थोड़ी बेटर आएगी, लेकिन जो कंजेशन का प्रॉब्लम है और जो तबाही है, जो चोक पॉइंट होने लगता है कि शहर ग्रो नहीं कर पाता, ये ज्यों का त्यों रह जाएगा, इसका कोई फर्क नहीं पड़ने वाला। तो ये हो गया हम लोग को Public Transport में क्यों घुसना है। अगर आप चाहते हैं आपके हाई डेंसिटी सिटीज़ ग्रो कर पाएँ, ये करना कंपलसरी है। इसको electric vehicle, self driving vehicle solve नहीं कर सकता, इसको एंड में पब्लिक ट्रांजिट ही सॉल्व कर सकता है। तो अब बात करते हैं पब्लिक ट्रांजिट के बारे में। तो सबसे बड़ा बात आपको ये समझना है कि कॉस्ट आता है सबसे पहले। कोई भी चीज़ का इफेक्ट कैसा भी हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता अगर आप अफोर्ड ही नहीं कर सकते। जैसे कि काफ़ी लोग कहा है ये आपको अपने 25 ईयर पे, अ, ये करना चाहिए, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहिए। अगर आप 25 में हैं और 9,000 रुपये की सैलरी में जी रहे हैं, कहाँ से आप इन्वेस्ट कीजिएगा? तो लॉजिक वही हो जाता है कि जो चीज़ आप कर ही नहीं सकते उसका बेनिफिट का कोई फ़ायदा नहीं होता। जैसे कि मेट्रो है, बेस्ट है, इसमें कोई डिस्कशन नहीं है। एक अच्छा से बनाया हुआ मेट्रो बम बम होता है, शहर को काफ़ी हेल्प करता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम है कि मेट्रो को बनाने के लिए वो टाइम मशीन चाहिए, क्योंकि पहली बात तभी आपको पता चलेगा एक्चुअली ये प्रोजेक्ट कब खत्म होता है, क्योंकि क्लेम हर कंपनी कर देती है कि हम सर 2013 में डिलीवरी दे देंगे, पता चलता है डिलीवरी होता है 2023 में।
ये हर जगह होता है, तो बिना टाइम मशीन का तो पता नहीं रहेगा। दूसरी बात, ये इतना टाइम लेता है कि बहुत सारी जगह बदल जाते हैं। मतलब आप चाहोगे कि सिटी सेंटर जो है वो बदलता रहता है, सिटी सेंटर एक जगह नहीं होता है। जैसे मान लीजिए कि कोई नया मॉल खुला, उसके अगल बगल में पार्क खुल गया, नेचुरली वो सब जगह काफ़ी एक्टिव हो गया, वो जगह भी हैपनिंग हो गया। लेकिन फिर कुछ दूसरा भी हो सकता है कि एक एरिया में पब खुल जाए, वो पब के आगे पीछे हो जाए, पूरा का पूरा क्राउड उधर जाने लगेगा। तो वो, वो सब समझना बहुत बहुत दिक्कत है। एक ऐसा हेल्दी सिस्टम बनाना जो वेल बैलेंस्ड रहे और पीक लोड बर्दाश्त कर सके, बहुत बहुत फजीयत करता है। और दूसरा आपका बजट इन्फिनिट होना चाहिए, क्योंकि जितने भी मेट्रो हैं सिर्फ एक दो को प्लेनेट वाइड छोड़ के सबके सब बैंक्रप्सी में चलते हैं। यानी कि वो सीधा सीधा स्टेट गवर्नमेंट का पैसा या तो सेंट्रल गवर्नमेंट का पैसा सीधा गटकते हैं, कोई दाएं बाएं नहीं, सिर्फ प्रॉफिट कम बेसी ना, सीधा वो ब्लैंक चेक है। तो मेट्रो अच्छा है, इसमें कोई डिस्कशन नहीं, लेकिन हर जगह लगाया भी नहीं जा सकता। और दूसरी बात, उसका कॉस्ट का तो बारे में डिस्कशन नहीं करना। आप हर जगह आराम से गूगल कीजिए कितने मेट्रो हैं जो एक्चुअली कैश पॉजिटिव चल रहे हैं। बेस्ट केस ये होता है कि मेट्रो आप बना दो और उसके जो टिकट सेल्स हैं उससे इतना हो जाए कि रनिंग कॉस्ट निकल जाए, कैपिटल तो भूल ही जाइए। फिर आपका बात करते हैं ट्राम का। जैसे कि कलकत्ता में एक आखिरी बचा हुआ ट्राम है, इसे अब हेरिटेज घोषित किया जा रहा है क्योंकि ये 150 ईयर्स हो गया, <laughs> 1.5 सेंचुरी हो गया इसका, हो गया है। ये बहुत बढ़िया है, लेकिन इसका सबसे बड़ा प्रॉब्लम है कि इसको ट्रैफिक से गुजरना पड़ता है। तो ट्रैफिक का कंजेशन इसी कारण से कलकत्ता में हटाया जा रहा है कि ट्रैफिक कंजेशन मतलब ट्राम गाड़ी के ग्रोथ से आगे नहीं भाग पाया और बीच में एक स्वीट स्पॉट आ गया था जहाँ पे मिडिल क्लास गाड़ी खरीद सकती है। तेल का दाम इतना कम था कि चलाने में दर्द नहीं होता था, और वो स्वीट स्पॉट में ट्राम तुरंत मतलब अपने आप को अपग्रेड नहीं किया, तुरंत अपना सिस्टम नहीं इंप्रूव किया गया, वो लटक गया। जितना भी ज़्यादा ट्राम के अगेंस्ट लोग हुए हैं इंडिया में, कारण वही था कि वो जो स्वीट स्पॉट आया उस टाइम में ट्राम को बहुत बड़ा लोन का ज़रूरत था ताकि वो कंपिटिटिव रह पाता। अब लोग चाहते हैं वापस ट्रैम पे जाना, लेकिन अब ऑप्शन ही नहीं है क्योंकि अब आपने ट्रैम के ट्रैक्स हटा दिए हैं, ट्रैम सब आपका इतना डिलैपिडेटेड, इतना एंशिएंट हो गया कि इस पर अनकंफर्टेबल हो गया है, तो वही बात रहता है। और ट्रैम्स का सबसे बड़ा ये समझिए कि वो ट्रैक्स जो होता है उसका बेनिफिट आता है कि वो रोलिंग रेजिस्टेंस बहुत कम होता है, यानी कितना किलो वाट आवर आपको लग रहा है इधर से उधर जाने में, वो बहुत कम होता है। बहुत अच्छी बात है। साइड इफेक्ट, बैंक बैलेंस अपना खाता है। मेट्रो जितना महंगा नहीं होता लेकिन सस्ता भी नहीं होता, बहुत महंगा होता है। फिर अब बचा क्या ऑप्शन, दो Public Transport हमने बताया, ट्राम का अपना प्रॉब्लम है, मेट्रो का अपना प्रॉब्लम है। अगर आप बात करते हैं कि बस का, तो बस में क्या है, बस में सबसे बड़ा ये है कि आ, मतलब मीडियम साइज सिटीज़ के लिए बस बहुत बढ़िया है, लो कॉस्ट हो जाता है, सस्ता भी है, लेकिन इसका फ्यूल प्राइसेस से शादी जो इसकी की हुई वो सबसे बड़ा दिक्कत है। यानी कि आराम से हो सकता है कि आपका आ, बस अगर एक स्मॉल एरिया में चलाया जा रहा है, उसका फेयर अप डाउन खूब होता रहेगा, और डाउन तो कभी होता ही नहीं है, अप हो जाता है फिर थोड़ा और अप हो जाता है, डाउन तो कभी जाता नहीं है जब तक कोई बड़ा स्टेट गवर्नमेंट उसका फंडिंग पूल नहीं कर रहा है। तो ये एक बहुत बड़ा समस्या बन जाता है। तो यही है कॉस्ट, इसी कारण से हर कोई हर चीज़ क्यों नहीं कर लेता, हर जगह मेट्रो क्यों नहीं बना देते, हर जगह ट्राम क्यों नहीं डाल देते, कारण वही है, अफोर्ड ही नहीं कर सकते। और डेट उठा लेना, डेट उठा लेने के लिए कोई बड़ी बात है। जैसे भी ये कानपुर का मेट्रो जो मैं गया था तो वहाँ पे ये पूरा खाली है, लेकिन ये फ्यूचर के होप पे बना रहे कि होप करो कि फ्यूचर में जो कानपुर का मेट्रो उसका यूज़ हो, उस पर लोग आए जाए, नहीं तो ये तो पहले से ही डेट है।
तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। अब बात करते हैं Electric BUS. अगर बस एक अच्छा ऑप्शन है और फ्यूल से उसको दिक्कत है तो Electric BUS कर देते हैं। Electric BUS में सबसे बड़ा बात जो आपको ये समझना होगा कि Electric BUS बहुत भारी होता है और उसका बहुत भारी होने से दो चीज़ पर असर पड़ता है। पहला, आपका रोड का बैंड बचता है, आपका ब्रिज का बैंड बचता है, जितने भी इंफ्रास्ट्रक्चर जिस पे वो गाड़ी चल रहा है उसकी बैंड बचती है, पहला तो वो हो गया। दूसरा, आपके व्हीकल का सस्पेंशन का भी बैंड बचता है क्योंकि उसने उतना बड़ा मास का इनर्शिया हैंडल करना है। तो ये दोनों चीज़ का बैंड बजाते हैं, यानी कि जो शॉक्स आपके नॉर्मल बस में लगाएं आराम से 20 साल तक आप उसको नहीं छूना पड़ेगा, वो Electric वाले में लगाएंगे 10 में बोल जाएगा, या तो बहुत महंगा लगाना पड़ेगा ताकि वो उतना टाइम तक चल पाए। दूसरी बात, चार्जर्स जो होते हैं Electric BUS को चार्ज करने वाले बहुत महंगे होते हैं। और रहा बात Electric BUS को मतलब कैपेसिटी इतनी बड़ी होती है कि बहुत हाई स्पीड पे चार्ज करना पड़ता है। हाई स्पीड मतलब उसका नॉर्मल चार्जिंग गाड़ी के लिए हाई स्पीडिंग चार्जिंग जैसा दिखेगा, क्योंकि बोल रहे हो टैंक का कैपेसिटी कितना है, आपका टैंक ही बहुत बड़ा है तो टाइम तो बहुत लगेगा। तो चार्जर बहुत महंगे होते हैं और शॉर्ट लाइफ होता है। सबसे बड़ा दिक्कत यह है कि बस आज के टाइम में बात करते हैं, बस से ज़्यादा मतलब छोटा लाइफ स्पैन उसके एक कंपोनेंट का है बैटरी का। यानी कि Electric BUS आप बना लिए, बहुत बढ़िया बात है, लेकिन उसमें सबसे पहले क्या बोलेगा, बैटरी ही बोल जाएगा, सबसे पहले बैटरी बोल जाएगा। और इन्वेस्टमेंट रिक्वायरमेंट कि हर कोई Electric BUS क्यों नहीं कर लेता, बहुत ज़्यादा है। यानी कि जितने दाम में आप एक हाई क्वालिटी वर्ल्ड का बेस्ट रेटेड ये ले सकते हैं, वॉल्वो ले सकते हैं, उतने में आधा ही Electric व्हीकल आएगा, वो भी नहीं आने वाला। जनरली आपको गया गुजरा लेना पड़ेगा। और फिर उसका फाइनल बात पे आते हैं कि आग लगना। अब रहा बात, चूंकि आप एनर्जी कैरी कर रहे हैं, मैंने पिछले ट्यूसडे के वीडियोस में बताया था कि बैटरी में दोनों पार्ट होते हैं कंपोनेंट। जैसे कि आप समझ लीजिए रॉकेट क्यों वैक्यूम में जल पाता है, क्योंकि उसमें दोनों कंपोनेंट है, फ्यूल और ऑक्सीडाइजर। बैटरी के अंदर दोनों कंपोनेंट होते हैं, इसलिए वो खुद से आग पकड़ सकता है, उसे बुताया नहीं जा सकता जब तक कोई स्पेशल कंपाउंड या हुलुलुलु नहीं करते। यानी नॉर्मल पानी से डाल के आप बस ये करें ठंडा रहो, बाकी सारे सेल आग ना पकड़े। तो इसीलिए ये चाइनीज़ वाला बस फ्लीट है, ये इंग्लैंड में दिखाया जा रहा है, मतलब ऑलमोस्ट हर जगह, इंडिया में भी कई बार आग लग चुका है। और ये समझना बहुत ज़रूरी है, क्या इसको सॉल्व कर सकते हैं? हाँ, केमिस्ट्री लेवल पे अगर आप सॉल्व करना चाहते हैं कर सकते हैं। ये सब में लिथियम आयन यूज़ हो रहा है, लिथियम आयन की जगह L T O cells, lithium titanate oxide cells करके आप ले सकते हो, titan oxide L T O cells basically, वो लेके आप यूज़ कर सकते हो। उसमें आग नहीं लगता, वो जलेगा जैसे लकड़ी जल रहा है, ऐसे नहीं जलेगा कि पेट्रोल जैसा आग जल रहा है। वो जलेगा मतलब ऐसा होगा कि आप किसी चीज़ में आग लगा दिए, जैसे आपके कुशन में आग लगा दिए, या मतलब वो फायर ये नहीं करेगा, खुद ब खुद फायर हैजर्ड नहीं है, तो वो आप कर सकते हैं। तो करते क्यों नहीं है? उसका रेंज कम होता है, यानी कि यही बैटरी आपको मैं देता हूँ, यही ट्रक है, यही चैसी है, इसमें आप वो बैटरी बदल दिए, आपका रेंज घट जाएगा। जो रेंज आपको आराम से 200 किलोमीटर मिल जाएगा, वो रेंज आराम से घट के 150 या 75 तक उतर सकता है। रेंज घटेगा, दूसरा दाम बढ़ जाएगा। लिथियम आयन का मास मैन्युफैक्चरिंग हो रहा है अभी, तो दाम कम है। बाकी सारे केमिस्ट्री, चाहे लिथियम आयरन फॉस्फेट हो जाए या लिथियम टाइटेनेट ऑक्साइड हो जाए, दोनों का cost per unit of energy बहुत ज़्यादा आता है। सेफ होता है। तो आप अब आपके पास इस जगह पे चॉइस आ गया कि आप तो रेंज लीजिए या तो आ, मतलब रेंज लीजिएगा तो आग का खतरा लीजिएगा, और अगर आप रेंज कम करते हैं तो आपको आ, दाम बढ़ाना पड़ेगा और सेफ्टी मिल जाएगी उसके बदले।
तो आप समझ सकते हैं इलेक्ट्रिक वैसा नहीं है कि बस ले लो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। और रहा बात Electric BUS में सबसे बड़ा ये दिक्कत है, लॉन्ग टर्म ये सस्टेनेबल नहीं है, क्योंकि हम लोग सब बस मना रहे हैं कि मैजिकली हम लोग मेटल्स जो है चाहिए इसके लिए वो मिलता रहेगा, वो उतना लॉन्ग टर्म में प्रैक्टिकल नहीं है। पूरा इंसानियत का हिस्ट्री हम लोग को बता चुका है कि लॉन्ग टर्म में कोई भी चीज़ इस तरह नहीं चलता है। तो ये हो गया Electric BUS। तो अब बात करते हैं TrolleyBuses के बारे में। तो ट्रॉली बस के बारे में पहले पहले भी वीडियो बनाया था, तो यहाँ पे ये समझना बहुत ज़रूरी है, ये one of the earliest mode of transport है। ट्राम्स बनने के बाद, यानी कि ट्राम्स हम लोग बिना इंजन के चलाते थे। कैसे? सबको समझ में आया कि मेटल व्हील मेटल रेल पे बहुत कम फ्रिक्शन देता है, तो माइंस में लोग इस्तेमाल करने लगे। फिर किसी को आया कि इसे बाहर रोड पे लगा के देखा जाए, तो उसमें लोग ठेलने लगे, बहुत बढ़िया चलने लगा। फिर हुआ कि भाई रोड लोग क्यों ठेल रहे हैं, हॉर्स ड्रॉन कैरेजेस बनाया जाए। तो ये गाड़ी खुल गई बहुत पहले, यानी मैं बात कर रहा हूँ एटीन हंड्रेड्स के टाइम की बात है। लोगों को समझ में आया ट्राम बनाया जा सकता है, तो हर जगह ये होने लगा कि हॉर्स ड्रॉन ट्राम्स जो है बनने लगे, चलने लगे, पूरा इकोसिस्टम बन गया। उसके बाद किसी को आया बुद्धि की बिजली का इस्तेमाल करते हैं और इलेक्ट्रिक करते हैं, और ये सब पेट्रोल डीजल से पहले हो चुका था। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है, बहुत पहले डीजल बस आया नहीं है मार्केट में, उससे पहले ये आया था। मतलब ये सब कुछ कुछ सिस्टम है nineteen o five, eighteen o five कुछ कुछ सिस्टम है ऑलमोस्ट, मतलब सब बोल रहे हैं बहुत पुराना आदम जमाने का technology है ये, बहुत पहले। और जब इसका पूरा सिस्टम चल रहा था तो 500 सिस्टम से ज़्यादा थे, कुछ कुछ मैथमेटिक्स में कहा जाता है 800 सिस्टम है। सोवियत यूनियन तो दबा के लगाया था, यूरोप में भी काफ़ी जगह लगाया गया था, अमेरिका में कुछ कुछ जगह पे लगा दिया गया था, इंडिया में भी दो सिस्टम था, नेपाल में अभी जाकर रिसेंटली एक सिस्टम हटाया गया है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि बहुत इसका प्रचलन बढ़ा था। लेकिन इसका आ, मतलब सबसे बड़ा दिक्कत ये हुआ, मतलब इसका प्रॉफिट ये था कि लो कैपिटल में लग जाता था, यानी कि आ, कोई शहर है जो बहुत महंगा नहीं है, बहुत बड़ा नहीं है, लेकिन लोग हैं इधर उधर जा रहे हैं, अगर उस टाइम पे आप ये नहीं डालते हैं, इन Public Transport नहीं डालते हैं, दिक्कत ये होता है कि लोग गाड़ी खरीदने लगेंगे, और एक बार अगर लोगों को गाड़ी आदत लग गई वो गाड़ी छोड़ेंगे नहीं। तो इसीलिए उसी टाइम डालना होता है कि जब ग्रो कर रहा है। अब हर कंट्री, काउंटी, लोकेशन नहीं उतना अफोर्ड कर सकता, तो ट्रॉली बस उस जगह पे बहुत चीपली आ जाता था। अभी भी वही, मतलब ट्रॉली बस का दाम देखिए, मेट्रो से, ये मेट्रो से तो बहुत कम है, ट्राम से भी बहुत कम है, क्योंकि वो रोड को नहीं कूद रहा है। तो अपकीप रहा बात की इसको चलाने का कॉस्ट बहुत कम आता था, क्योंकि ये आपका सीधा सीधा वो डीसी मोटर थे उस टाइम में। आजकल एसी ट्रैक्शन मोटर यूज़ हो सकता है, वो डीसी मोटर था, कोई हुआ नहीं, चले ही जा रहा है। मतलब सोवियत यूनियन के जब डिसॉल्व जब हुआ, अभी भी बहुत सारे बस अभी भी चल रहे हैं वहाँ पे, जबकि रोड ख़राब हो चुका है, बस की हालत ख़राब हो चुकी है, अस्थि पंजर निकल चुका है, फिर भी चल रहा है। बहुत सिंपल सिस्टम है, बहुत लॉन्ग लाइफ स्पैन होता है। तो अपकीप कम होता है, कैपिटल रिक्वायरमेंट कम होता है। तो इसमें प्रॉब्लम जो आता है, इसका पोल्स आते हैं। पोल्स का डेवलपमेंट कभी उस तरह से कंटिन्यू नहीं हो पाया, क्योंकि मतलब एक स्पॉट आ गया था कि जहाँ पे फ्यूल प्राइसेस कम होने लगा, लोगों का लिविंग स्टैंडर्ड बढ़ने लगा, यानी कैपिटल आने लगा लोगों के पास, और गाड़ी का दाम घट गया। ये जो एक स्पॉट बना दिया ना कि इस पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट कंटिन्यू किया गया, आ, मतलब बहुत हल्का कर दिया। तो पोल्स जो हैं बहुत ख़राब है, इसीलिए खासतौर पे आप रशिया का कभी वो देखिएगा, रशिया में जितने सिस्टम है, यूक्रेन में भी बहुत सारे सिस्टम्स हैं जहाँ पे वो ट्रॉली बस अभी भी चल रहा है, तो उसमें बहुत बार एक्सीडेंट्स होगा कि पूरा पोल ही निकल जाता है, कारण वही मेंटेन नहीं किया गया था।
पोल कमज़ोर है अगर आप उसे ढंग से मेंटेन नहीं करते, उस पर अपग्रेड्स भी नहीं किए गए। लेकिन इसका अंत जो हुआ, बोल रहे नहीं मतलब बस से बहुत पहले आता, बस क्या होता है लोगों को नहीं पता था, तब से ये चल रहा है। इसका फॉल दो चीज़ से आया। पहला चीप फ्यूल, जैसे ही फ्यूल का दाम खत्म, अ, मतलब कम होना शुरू हुआ, लोग इसको त्यागना शुरू कर दिया, क्योंकि बस की फ्लेक्सिबिलिटी सबको बहुत पसंद आ गई कि भैया हम बस, बस कर देते हैं। और अब हम लोग ऐसा क्यों नहीं कर सकते जब बस का डेवलपमेंट हो गया। बात है इन्वायरमेंटल के बारे में, जिस मतलब 1700, 1800, 1900 में कौन जानता था इन्वायरमेंट के बारे में कि इन्वायरमेंट को भी ध्यान देना होता है। तो अब हम लोग को वो समझ में आ रहा है कि भैया ये ट्रॉली बस सिस्टम्स अभी भी आप चला सकते हो, कोई खास दिक्कत नहीं होगा। इसे आप सोलर से चलाओ, इसे आप विंड से चलाओ, क्योंकि इलेक्ट्रिक वायर है, कोई टेंशन नहीं है। और Electric BUS जितना वो वजनी भी नहीं है, तो एनर्जी मतलब पर पैसेंजर एनर्जी कंजम्पशन कम होता है। तो इन्वायरमेंटल एपैथी और चीप फ्यूल मतलब सीधे सीधे मार्केट से हटा दिया इसको। मतलब रिसेंटली बता रहा हूँ, आ, आ, नेपाल अभी रिसेंटली सिस्टम बन गया, वो सिस्टम भी बहुत डिलैपिडेटेड हो चुका था, मतलब, आ, बहुत टाइम से मेंटेन नहीं किया जा रहा था, मतलब किसी तरह रोग आके वो जिंदा बचा हुआ था। तो ये हुआ ट्रॉली बसेस के बारे में। अब बात करते हैं इसकी Tragedy क्या है। ये है नेपाल वाला सिस्टम। तो बात है कि हम लोग बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं ना नया चीज़ पे। जैसे कि आप किसी को बोलो कि यार मैं यहाँ से वहाँ तक का एक मेट्रो बनाऊंगा, लोग बोलेंगे हमको नहीं चाहिए। आप बोल दो मैं यहाँ से वहाँ का हाइपरलूप हुलुलुलु करूँगा, सब लोग पैसा देने को तैयार हो जाते हैं। It's like sir hyperloop real नहीं है, नहीं बनाया जा सकता है। आप बोलो कि यार मैं सोलर पैनल ना हर पार्किंग लॉट के ऊपर लगाऊँ, कोई पैसा नहीं देगा। मैं सोलर पैनल को रोड में दफना दूंगा, सब लोग पैसा देने आ जाते हैं। ये हमारे लिए बहुत बड़ा समस्या है। इंसानियत ऑलमोस्ट 100% प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है, क्योंकि हम ही लोग प्रॉब्लम बनाए, सॉल्व कर सकते हैं। सॉल्व कर इसलिए नहीं पाते कि नया के पीछे भागते हैं, ना कि जो काम कर रहा है ना उसको अपग्रेड करके देख लो। और ये मतलब, अ, वॉर टाइम में, खासतौर पे वर्ल्ड वॉर टू में, अ, मतलब जितने भी प्लेन मैन्युफैक्चरर्स थे उनको इंजन चाहिए था, इंजन पे दबा के मेहनत हो रहा था। तो काफ़ी लोगों ने रिस्क लिया कि नया डिज़ाइन बनाते हैं। एंड में ऑलमोस्ट सारे जो हाई रिस्क डिज़ाइन थे सब फेल हो गए। और तो चला क्या, चला वो जो पुराने डिज़ाइन थे उसे पॉलिश पे पॉलिश, पॉलिश पे पॉलिश, पॉलिश पे पॉलिश, रिफाइन पे रिफाइन और रिफाइन। मतलब स्टार्ट हुआ था तो 500 हॉर्स पावर का इंजन था, एंड होते होते तक 1500 हॉर्स पावर तक हो गया सेम डिज़ाइन पे, क्योंकि पॉलिश करते जा रहे थे। हम लोग आजकल वो नहीं करते, बस नया भागो, अरे सर ये कर लो, अरे सर वो कर लो, अरे भैया जो चीज़ है उसे पॉलिश तो करो। एक बार ऐसा हो जाए ना कि हम पॉलिश करके फाइनल आ गए, इससे आगे नहीं जा सकते, तब सेंस बनता है। वो कर ही नहीं रहे हम लोग के बस नया भागो, हाइपर लूप कर लो। मतलब पॉड के पीछे इतने सीजीआई में, मतलब इतने इंसानी की आबादी कैसे इतनी मूर्ख हो सकती है कि सीजीआई का पॉड देख रहे हैं और सब उसके डिस्कशन कर रहे हैं कि ऐसे करेंगे ना बहुत अच्छा होगा। इसलिए फिजिक्स पढ़े हैं कि नहीं, केमिस्ट्री पढ़े हैं कि नहीं, इकोनॉमिक्स पढ़े हैं कि नहीं, कुछ भी पढ़े हैं कि नहीं, हिस्ट्री पढ़े हैं कि नहीं। तो वही समझिए कि हम लोग के पास जो अच्छे अच्छे technology थे, जैसे मान लो ना कि अगर इस पे बहुत, अ, मतलब जो डिप आया उस टाइम में अगर हमारे पास इन्वायरमेंटल अवेयरनेस रहता तो इसे कभी बंद नहीं कर, जो कि बोल रहे हैं बहुत सारे यूरोपियन नेशंस में नहीं बंद किया गया है। और, अ, रसिया में इसलिए नहीं बंद किया था, उनका लॉजिक ये था कि तेल हम निकाल रहे हैं, तेल का दाम बहुत कम है, या तो तेल हम खा जाए या तो बाहर बेचें। तो उनका था कि भैया हम ये चलाते हैं और बाहर तेल बेचते हैं, तो उनका सिस्टम अभी भी चल रहा है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है।
कि हम लोग को जो है technology उस पर थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना, बहुत प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और आज के टाइम में हम लोग ये इलेक्ट्रॉनिक्स को इम्प्रूव हो चुका है, ऑब्वियसली कोई डिस्कशन नहीं है उसमें, तो हम लोग क्लटर घटा सकते हैं। यानी कि जो ये इस टाइम में बनता था उसमें प्रॉब्लम होता था कि अगर एक ही रोड पे आपका बस आया उसको उल्टा जाना है तो पहले बात बस को घुमाना पड़ेगा, और पोल्स जो होते थे मतलब आपको डबल वायरिंग करनी होगी, मतलब कि एक से पॉजिटिव जाएगा और दूसरे से आएगा, ताकि वो लेफ्ट राइट फ्लिप ना हो, क्योंकि बस है, चक्का इंसुलेटेड है, तो इसको पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों चाहिए। और इसमें डीसी इस्तेमाल होता है, जनरली 600 वोल्ट डीसी इस्तेमाल होता है। क्यों? डीसी ज़्यादा दूर जाता है। प्लीज़ मत कमेंट करने लगे यार डीसी ज़्यादा दूर, प्लीज़ कॉलेज पढ़ लीजिए, कहीं पे भी पढ़ लीजिए, एचवीडीसी सर्च कर लीजिए। अगर आपका 600 वोल्ट एसी है वर्सेस 600 वोल्ट डीसी है, डीसी ज़्यादा दूर जाएगा। लो वोल्टेज डीसी दूर नहीं जाता तो लो वोल्टेज एसी भी दूर नहीं जाता। अगर आपको बिजली दूर भेजनी है, हाई वोल्टेज है तो हाई वोल्टेज डीसी दूर जाएगा, ना कि हाई वोल्टेज एसी। इंडिया में लिंक्स बने पड़े हुए हैं, इंडिया के इंजीनियर सिर पिटते होंगे भैया हमारा फायदा क्या बनाने का जब हमारे यहाँ ऐसे मूर्ख बैठे हैं। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये डीसी होता है, प्लस माइनस होता है, और इसको फ्लिप नहीं करना चाहते हैं। तो इसीलिए आपका सिंगल लाइन बनाता है कि मैं ये एक जैसे एक जगह है, यहाँ से वहाँ तक जा रहे हैं, वहाँ से वही उसी रोड पे वापस आ रहे हैं, ना कि लूप नहीं कर रहे हैं, तो दिक्कत हो जाता है। तो ये सबको आजकल सॉल्व कर सकते हैं। आजकल हम लोग आराम से ऐसा कर सकते हैं भैया ये एक एक्टिव रेक्टिफायर से जा रहा है, आराम से वो जैसे पोलैरिटी चेंज डिटेक्ट करेगा वो स्विच कर देगा, यानी कि आपके इलेक्ट्रॉनिक्स में सही सलामत प्लस माइनस जाएगा, तो वायरिंग का आधा फचांग कम हो जाएगा। मतलब plus and minus obviously switching जहाँ होती है ऊपर में बहुत फचांग हो जाता है, अगली दिखने लगता है। इलेक्ट्रॉनिक्स, मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक्स बोलेगा भैया उसका टेंशन मत लो, हम संभाल लेंगे, ठीक है, वो हो गया। फिर अब बात करते हैं कि एल टी ओ सेल्स इसमें अगर आप इस्तेमाल करते हो आपको बहुत छोटा चाहिए। जैसे कि जर्मनी में इसमें काफ़ी रिसर्च किया है कि छोटा बैटरी बैंक बनाते हैं। जैसे कि अगर आप एक बड़ा बस को लेना चाहते हैं, बहुत आराम से आप 30 किलोवाट आवर, 50 किलोवाट आवर या 100 किलोवाट आवर का टैंक कैपेसिटी लेके चल रहे हैं, जो कि बहुत बड़ा बैटरी होगा, बहुत भारी बैटरी होगा, बहुत एक्सपेंसिव होगा। वहीं पे अगर आप ये सिस्टम पे चलते हो और बैटरी बस आप इतना डालते हैं कि भैया कुछ किलोमीटर तक तुम चल सको, कितना किलोमीटर तक, जनरली कुछ कुछ देशों में जब लगाया गया था, सोच समझ के नहीं लगाए थे, तो ये हो गया कि ट्राम मतलब ये जो ट्रॉली बस का है वो डिपो तक नहीं जा रहा है, यानी कि लूप है, डिपो कहीं और है, तो हटाओ उसे डीजल से पावर करो फिर जाके उसे ले जा सको। तो इतना आपको करना है कि डिपो आप कहीं पे भी बनाओ जब तक वो उसका एक विद इन रेंज है, क्योंकि ऑब्वियसली ये आ, आप इसको बैटरी इतना ही छोटा देना चाहोगे कि रीजनरेटिव ब्रेकिंग हो सके, तो उससे एनर्जी और बचेगा। दूसरी बात, आपका टेन टू ट्वेंटी किलोमीटर्स का रेंज देना होता है, जो कि बहुत छोटे बैटरी बैंक से हो जाएगा। उससे ज़्यादा आपको चाहिए नहीं, आपको बस इतना चाहिए एक स्टॉप से दूसरे स्टॉप तक जा सके। और इससे एक और फ़ायदा आता है कि जब भी इस तरह के वायरिंग की बात हो रही है, ये सब टनल्स के अंदर से नहीं जा सकता। क्यों? टनल में अगर आप किसी इंजीनियर को बोले कि भैया मुझे यहाँ वायरिंग चाहिए, उस पूरे टनल को रीडिज़ाइन करना पड़ेगा। ये सारा चीज़ ऐसा चीज़ नहीं है ना, पहली बात वोल्टेज है, हाई वोल्टेज है, ऊपर भेज देगा लोगों को, तो इसको एंकरिंग करने के लिए ड्रिल करना पड़ेगा। ड्रिल टनल में करना अलाउड नहीं होता जब तक आप उसका पूरा इंजीनियरिंग एनालिसिस नहीं करते, दाम भाग जाएगा। आप देखिए कि कलकत्ता में मेट्रो कब से है, हावड़ा ब्रिज कब से है, लेकिन उसको एक दूसरे के ऊपर से क्रॉस नहीं कराया गया, कारण वही है, ये डाल देना बहुत एक्सपेंसिव है। प्लस आपका पटरी के बारे में तो बात ही नहीं करना है। तो अगर इसमें आप बैटरी कैपेसिटी जो बोल रहे हैं जर्मनी ऑलमोस्ट कर चुका है, ऑलमोस्ट क्या मतलब आप खरीद सकते हैं उनके कैटलॉग से, वो उसमें आराम से आप, ये सर हमारा छोटा सा बैटरी बैंक है जो कि आग नहीं लगेगा, लाइफ स्पैन भी लंबा देगा और हमें उसको उतनी ज़रूरत नहीं है, वो बस एड ऑन है कि भैया बंद करो इसको, आराम से ले जाओ डिपो में, डिपो कहीं दूर है, या ब्रिज के अंदर से ले जाओ, टनल के अंदर से ले जाओ, दिक्कत नहीं होगा। रीजन भी मिलता रहेगा, तो यानी जो स्टार्ट स्टॉप स्टार्ट स्टॉप है उसका भी एनर्जी लॉस कम कर देगा, ब्रेक डस्ट भी कम बनाएगा, फ्लेक्सिबिलिटी भी दे देगा। और ये समझिए इसको इलेक्ट्रिक व्हीकल से कंपेयर करते हैं तो आपको पहली बात सस्ता है, गाड़ी का दाम सस्ता है सेम कैपेसिटी पे, दूसरी बात हल्का यानी आपकी रोड्स की बैंड नहीं बजा रहा है, फिर लोअर रनिंग है ईवी से, क्योंकि ईवी जो है वजन कैरी कर रहा है, वजन किसका है, बैटरी का। आपका ये नॉर्मल कितनी हल्की ये बनाई जा सकती है, एक नॉर्मल कंबस्शन कार बहुत हल्का बन सकता है, 500 से 700 किलोग्राम में आप काफ़ी सारी गाड़ी डाल सकते हैं। इलेक्ट्रिक गाड़ी जो थोड़ा सा भी रेंज देगा वो आराम से एक टन क्रॉस कर जाता है। तो बस में भी वही होता है कि जो Electric BUS आपको थोड़ा सा भी रेंज देगा बहुत भारी हो जाएगा, तो वो आपकी रोड की बैंड बजा रहा है और उसका बैटरी का आधा से ज़्यादा एनर्जी सिर्फ बैटरी कैरी करने में जा रहा है। यहाँ पे बैटरी इतना छोटा सा है कि जस्ट लाइक चार पांच एक्स्ट्रा पैसेंजर बैठे हुए हैं। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हम लोग को थोड़ा सा अपना माइंडसेट चेंज करना होगा कि भैया कोई पुराना technology है जो चल रहा है उसे इंप्रूव करते हैं, ना कि बस हाइपर लूप लू रोड के अंदर सोलर पैनल डाल देंगे, ट्रेन का पटरी के नीचे हम लोग सोलर पैनल डाल देंगे। मजाक नहीं कर रहा हूँ, कोई लोग एक्चुअली फूक लिए हैं ट्राई करने वाले हैं। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है, ये हमारे साइकोलॉजी का मतलब इतना एडवांस technology आ गया, इतना सस्ता technology आ गया कि आपको ट्राम जैसा सर्विस दे देगा बिना ट्राम का कॉस्ट के, हर कोई कर सकता है, कैपिटल कॉस्ट बहुत कम है, लॉन्ग रनिंग है, बोल रहे हैं ऑलमोस्ट एक सेंचुरी से ज़्यादा का इसका एक्सपीरियंस है, कुछ कुछ केसेस में दो सेंचुरी का रनिंग एक्सपीरियंस है, उसको छोड़ के हम लोग बस हुलुलुलु कर रहे हैं, Electric BUS पे आग लगा रहे हैं। तो ये सीरियस एक Tragedy है कि बहुत अच्छी technology हम लोगों ने बहुत गंदे तरीके से इग्नोर कर दिया। तो ये था मेरा presentation tragedy of trolley buses के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आए, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलो कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने फिर देखा जान के मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।